Hello everyone, welcome to the class. तो आज की क्लास में जो है हम मॉक टेस्ट डिस्कस करेंगे, रैपिड फायर क्वेश्चंस जो है डिस्कस करेंगे। टीजीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इम्पोर्टेंट है, जो हमारा टॉपिक रहेगा क्वेश्चन का वो रहेगा कॉम्प्लेक्स एनालिसिस। तो कॉम्प्लेक्स एनालिसिस से जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन वो हम डिस्कस करेंगे। तो आप लोगों ने आंसर करने हैं साथ के साथ कि कौन सा ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, तो देखो शुरू करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। एक मिनट, तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन मुझे कह रहा है minus under root sixteen into minus under root nine जो है किसके इक्वल होता है। अब मेरे को पता है अंडर रूट सिक्सटीन तो मेरा फोर के इक्वल होता है और अंडर रूट नाइन जो है मेरा थ्री के इक्वल होता है, पर माइनस अंडर रूट सिक्सटीन जो है मुझे नहीं पता कि किसके इक्वल होता है। तो मैं इसको लिख सकती हूँ माइनस अंडर रूट वन और सिक्सटीन, इस तरीके से जो है मैं उसको लिख सकती हूँ। और under root minus one complex number हम कर रहे हैं तो सबको पता है कि ये किसके इक्वल होता है, आइटा के इक्वल होता है। तो ये minus under root sixteen basically मेरा क्या है, फोर आइटा, और माइनस अंडर रूट नाइन जो है मेरा बेसिकली क्या है, थ्री आइटा। तो ये कुछ नहीं, सिंपल हमने जो है आइटा की वैल्यू पुट की है। सबसे बेसिक क्वेश्चन जो है ये कॉम्प्लेक्स नंबर से पूछे जाने के चांसेस होते हैं। सबसे बेसिक क्वेश्चन जो है ये हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर पे बनता है। तो फोर थ्री जा ट्वेल्व और आइटा के मल्टीप्लाई जब मैं आइटा से करूंगी तो क्या बनेगा मेरा आइटा स्क्वायर, और आइटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन होती है। तो आइटा स्क्वायर की वैल्यू जब मैं माइनस वन डालूंगी तो ये मेरा क्या बन जाएगा, माइनस ट्वेल्व, और यहाँ से माइनस ट्वेल्व जो है मेरा क्या आ जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। Minus twelve will be my correct answer. ठीक है, क्लियर है। तो इस तरीके से हम क्वेश्चंस जो हैं प्रोसीड करते हैं जब अंडर रूट के अंदर माइनस गिवन होता है। तो ये सिर्फ क्यों होता है, आप लोगों को कंफ्यूज कर, कंफ्यूज करने के लिए जो है इस तरीके से लिखा होता है। अल्टीमेटली ये होता कुछ नहीं है, होता ये हमारा क्या है, आइटा ही है। ठीक है, क्लियर है सबको। आगे बढ़ते हैं इसी के साथ हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, मतलब हमें करेक्ट स्टेटमेंट जो है बतानी है कि ये चीज कब ट्रू है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में आने के बहुत चांसेस हैं क्योंकि बेसिक से जो है टीजीटी में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और ये जो है कॉम्प्लेक्स नंबर का एक मेन बेसिक आता है। जब हम कॉम्प्लेक्स नंबर करते हैं तो यहाँ पे ये रिजल्ट करते हैं कि दो अंडर रूट वाले नंबर को जो है हम इकट्ठा कंबाइन करके जो है किस केस में लिख सकते हैं। Under root of A into under root of B is equal to under root of A B is true only when. कब किस केस में पॉसिबल है? पहला ऑप्शन है जब ए और बी दोनों ही मेरे क्या हो, पॉजिटिव हो। दूसरा ऑप्शन है जब ए और बी दोनों ही मेरे क्या हो, नेगेटिव हो। तीसरा ऑप्शन है A and B are both zero और चौथा ऑप्शन है at least one of A and B is non negative. तो ये हमेशा क्या होता है, ये एक रिजल्ट है कॉम्प्लेक्स एनालिसिस का कि जब इन दोनों में से कोई भी एक क्या हो, नॉन नेगेटिव हो, एक टर्म जो है हमारी क्या होनी चाहिए, नॉन नेगेटिव होनी चाहिए, तो ये रिजल्ट हमारा उस केस में क्या होता है, ट्रू होता है। उस केस में हमारा ये रिजल्ट जो है क्या करता है, होल्ड करता है। ठीक है, तो यहाँ से डी ऑप्शन जो है मेरा क्या आ जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। D will be my correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं इसी के साथ हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The smallest integer n for which हमें एक टर्म देखी दे, गिवन है जिसमें न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों की टर्म जो है क्या है, प्रेजेंट है। We have given a term जिसके अंदर बोथ न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की टर्म्स जो है क्या है, प्रेजेंट है, और हमें बताना है कि n की सबसे छोटी कौन सी वैल्यू होगी जिसके लिए मुझे आंसर जो है क्या करेगा, वन करेगा। N की सबसे छोटी कौन सी वैल्यू के लिए ये मुझे जो है क्या आंसर देगा, वन आंसर देगा। ठीक है, तो one plus iota by one minus iota raise to power n. तो पहले क्या करो, अंदर वाली टर्म को जो है क्या करो, सिंप्लीफाई करने की कोशिश करो, वहां से आपको पता चल जाएगा स्मॉलेस्ट एन क्या होने वाला है। तो मैं क्या करूं, वन प्लस आइटा है और वन माइनस आइटा, तो इसकी रियलाइजेशन कर दूं, अंदर वाली टर्म ले रही हूं मैं सिर्फ, तो ये क्या हो जाएगा, वन प्लस आइटा से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर दूं तो कोई फर्क पड़ेगा, ठीक है, ये मुझे वन के इक्वल चाहिए। तो ये क्या बना, वन प्लस आइटा का स्क्वायर, इसकी मल्टीप्लाई जब मैंने इसके साथ की तो क्या बना, वन प्लस आइटा का स्क्वायर, और वन प्लस आइटा का स्क्वायर जो है मेरा क्या होगा, one square plus iota square plus साथ में क्या मल्टीप्लाई करूंगी टू आइटा, नीचे a plus b a minus b, तो a plus b a minus b जो है मिलके मेरा क्या बनाएगा, a square minus one square that is one square minus iota square, और इस सारे की पावर एन जो है मुझे क्या चाहिए, वन चाहिए। तो आइटा स्क्वायर की वैल्यू कितनी, माइनस वन, तो प्लस वन माइनस वन मेरा क्या हो गया, कैंसिल हो गया। तो ऊपर सिर्फ क्या बचा, टू आइटा, और नीचे क्या बचा, वन Minus minus plus iota square की वैल्यू माइनस वन डाली तो प्लस टू से माइनस टू कैंसिल, तो ये मुझे अल्टीमेटली क्या मिला, iota raise to power n. क्या मिला मुझे ये, iota raise to power n. तो आइटा की सबसे मिनिमम कितनी पावर है जो मुझे वन देती है, तो हमें पता है आइटा की पावर फोर जो है मुझे वन देती है। आइटा स्क्वायर माइनस वन होता है, आइटा क्यूब माइनस आइटा होता है, और आइटा की पावर पहली सबसे स्मॉलेस्ट पावर जो है फोर है जो मुझे वन देती है। तो यहाँ से क्या आंसर आ जाएगा मेरा स्मॉलेस्ट फोर, तो ए ऑप्शन फोर जो है मेरा यहाँ से क्या आ जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। A will be my correct answer. तो जब भी इस टाइप की टर्म्स गिवन है पहले अंदर वाली टर्म जो है उनको सिंप्लीफाई कर लिया करो, कैलकुलेशन करनी है, आंसर निकालना जो है फिर उस केस में आपके लिए इजी हो जाता है। ठीक है, क्लियर है सबको? आगे बढ़ते हैं। Plus under root of minus seven, one minus under root of minus one and one plus under root of minus one. तो इसकी जो है मुझे वैल्यू बतानी है कि क्या होगी। ठीक है, तो अब इसको क्या करना है, basically under root minus seven को क्या लिखूंगी मैं, अंडर रूट सेवन आइटा, इसको लिखूंगी five plus under root seven iota, ये बनेगा one minus iota, under root of minus one iota ही होता है, और वन प्लस आइटा। सिंप्लीफाई कर लो इसको, दिखने में जो है मुश्किल लगती है टर्म्स, बट होती नहीं है मुश्किल, वो सिर्फ आपको डराने के लिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म में लिखा होता है। थोड़ा सा अपना ब्रेन यूज करोगे आपको एक सिंप्लीफाइड टर्म जो है मिल जाएगी। ठीक है, तो five minus under root seven iota, ये क्या बन गया, a plus b a minus b का formula which is equal to a square, twenty five का square twenty five minus b square, under root seven iota का स्क्वायर क्या होगा, सेवन आइटा स्क्वायर। यहाँ पे one minus iota one plus iota क्या बनेगा, one square minus iota square. तो ये क्या बना, twenty five minus iota square minus one plus seven, ठीक है, इंटू ये क्या बना, वन प्लस वन। तो ये क्या बन गया, thirty two into two which is equal to sixty four. तो मेरे पास इसको सिंप्लीफाई करके क्या आ रही है, एक कांस्टेंट टर्म आ रही है सिक्सटी फोर। और अगर मैं इसको कॉम्प्लेक्स फॉर्म में लिखना चाहूं तो मैं इसको लिख सकती हूँ sixty four plus zero iota. तो मेरा आंसर क्या आया है, सिक्सटी फोर प्लस जीरो आइटा। तो कौन सा ऑप्शन है जो मुझे ये आंसर दे रहा है, ना ए दे रहा है, ना बी दे रहा है, ना ही सी दे रहा है। तो क्या हो जाएगा इसका, डी ऑप्शन जो है इसका आंसर आ जाएगा नन ऑफ दीज। क्या आएगा इसका answer, D option none of these, कि एक भी टर्म जो है मेरी क्या है, मुझे करेक्ट आंसर नहीं दे रही। ठीक है, क्लियर है सबको?
आगे चलते हैं इसी के साथ हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में मुझे x plus iota y given है। I have given x plus iota y is equal to a plus iota b by c plus iota d, ठीक है। क्या है x प्लस आइटा y जो है मुझे किसके इक्वल गिवन है, a plus iota b divide by c plus iota d के गिवन है। Then x square plus y square is equal to किसके इक्वल होगा, x square plus y square, ये जो है मुझे बताना है। तो अब ध्यान से देखो, मुझे x square plus y square बताना है, तो अगर मैं क्या करूं, x प्लस आइटा y की मल्टीप्लाई कर दूं उसके कॉन्जुगेट के साथ, x plus iota y into x minus iota y, तो वो किसके इक्वल होगा, x square plus y square के। सोल्व करके देख लो, a plus b, a minus b, a square minus b square, लेकिन माइनस आइटा का स्क्वायर आएगा जो मुझे अल्टीमेटली यहाँ पे वन दे देगा। तो यहाँ से x square plus iota square मतलब क्या है, x प्लस आइटा y की मल्टीप्लाई, ये x प्लस आइटा y की वैल्यू है, इसकी मल्टीप्लाई किससे करनी है, उसके कॉन्जुगेट से। तो उसका कॉन्जुगेट जो है क्या होगा, what will be its conjugate, a minus iota b by c plus iota d, यही होगा कॉन्जुगेट। क्या होगा, a plus iota b, c plus लिख दिया मैंने, c माइनस आइटा d होगा। क्या होगा, c माइनस आएगा यहाँ पे, तो a plus iota b, a minus iota b किसका फॉर्मूला बनेगा, a square plus b square का, और c प्लस आइटा d जो है मेरा किसका फॉर्मूला बनेगा, c square plus d square का, ठीक है, a square minus b square. तो ये जो है कौन सा ऑप्शन है जो मुझे आंसर दे रहा है, ये जो है मेरी वैल्यू आ गई है किसकी, x square plus y square की। तो कौन सा ऑप्शन है जो मुझे ये आंसर दे रहा है, सी ऑप्शन जो है मुझे ये आंसर दे रहा है, a square plus b square divide by c square plus d square. तो ये जो है मेरा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है सबको? <clears throat> आगे बढ़ते हैं इसी के साथ हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो मुझे क्या गिवन है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जो है मुझे बताना है। किसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स बताना है, minus three plus five iota का, ठीक है। The multiplicative inverse of minus three plus five iota, तो क्या होगा, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होने का मतलब क्या है, जैसे कोई भी सपोज करो मुझे z गिवन है, सबको पहले तो पता होना चाहिए कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जो है क्या होता है। मुझे कोई भी एक number complex number z given है तो उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है, z इनवर्स, या फिर मैं उसको क्या बोल सकती हूँ कि उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जो है क्या होता है, वन बाय जेड होता है। तो सिमिलरली मुझे one, three plus five iota given, मुझे क्या गिवन है, minus three plus five iota जो है क्या है, गिवन है, और मुझे उसका जो है क्या बताना है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जो है बताना है। तो वो क्या होगा, one by minus three plus five iota. लेकिन ऐसा तो कोई आंसर है नहीं, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको फर्दर आगे सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, इसकी जो है रियलाइजेशन मुझे करनी पड़ेगी आगे फर्दर। तो ये क्या बनेगा, मल्टीप्लाई, मेरे, मैंने इसको मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर दिया किससे, minus three minus five iota minus three minus five iota से, ठीक है। तो ये मेरा क्या बन गया, ऊपर तो बना minus three minus five iota, नीचे क्या बनेगा, ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो ये बनेगा a square that is minus three square minus कितना, फाइव आइटा का स्क्वायर, यही बनेगा, यस और नो। तो ये मेरा क्या बन गया, minus three minus five iota divide by कितना, थ्री स्क्वायर कितना नाइन और आइटा स्क्वायर माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस कितना हो गया ट्वेंटी फाइव। तो ये कितना बन गया, twenty nine plus, twenty five plus nine कितना बन गया मेरा थर्टी फोर। तो ये मेरा क्या आंसर आ रहा है, minus three by thirty four minus five by thirty four iota. तो कौन सा ऑप्शन है जो इससे मैच हो रहा है, यहाँ पे ए ऑप्शन जो है इससे मैच हो रहा है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है मेरा क्या आ गया, करेक्ट आंसर आ गया, A will be my correct answer. ठीक है, क्लियर है सबको, आई होप सबको क्लियर होगा। चले आगे चले इसी के साथ हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा minus two plus five iota divide by two minus three iota जो है मुझे उसकी वैल्यू बतानी है कि क्या होगी, किसकी, minus two plus five iota divide by two minus three iota. तो क्या होगी उसकी वैल्यू, देखो डिवाइड का मतलब क्या है, minus two plus five iota divide by two minus three iota, ठीक है। तो ये चीज मुझे गिवन है, तो मैं इसको कैसे निकालूंगी इसकी वैल्यू, इसको जो है फर्दर आगे क्या करके सिंप्लीफाई करके, तो इसको मैं सिंप्लीफाई करूंगी तो क्या आएगा, इसको सिंप्लीफाई करके मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देती हूँ मैं इसकी, two plus three iota two plus three iota, ठीक है। तो देखो क्या आएगा, नीचे तो a minus b a plus b है, तो a square minus b square का फॉर्मूला बनके बनेगा four plus आइटा की वजह से प्लस आ जाएगा थ्री स्क्वायर नाइन। और उससे आगे जो है क्या बनेगा मेरा, minus two plus five iota और टू प्लस थ्री आइटा से, ठीक है। तो माइनस इनकी जो है आपको क्या करनी पड़ेगी, आपस में मल्टीप्लीकेशन जो है करनी पड़ेगी। तो इसकी जब मैं इससे मल्टीप्लाई करूंगी तो minus two two minus four minus six iota, इससे मल्टीप्लाई की फाइव टू जा टेन प्लस टेन आइटा, ठीक है, और इसकी इससे की तो प्लस फिफ्टीन आइटा ये बन रहा है। तो नीचे तो नाइन प्लस थर्टीन ही बनेगा और सारे के सारे ऑप्शंस में जो है मुझे थर्टीन ही जो है क्या है गिवन है। हर ऑप्शन में मुझे वैल्यू कितनी गिवन है, थर्टीन ही गिवन है। अब ऊपर देखो क्या बनेगा, ऊपर देखना है हमें क्या बनेगा, तो ये क्या बनेगा fifteen iota square minus fifteen minus four, तो ये बनेगा माइनस नाइनटीन बाई थर्टीन, और टेन माइनस सिक्स कितना होगा plus four iota by thirteen. तो ये जो है मेरा क्या हो जाएगा minus nineteen by thirteen plus four iota by thirteen. तो कौन सा ऑप्शन है जो मुझे ये आंसर दे रहा है, यहाँ पे बी ऑप्शन जो है मुझे ये आंसर दे रहा है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है मेरा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। B will be my correct answer. ठीक है, क्लियर है सबको। तो इस तरीके से हमें ये क्वेश्चंस करने होते हैं। डिवीजन का साइन देख के कि कॉम्प्लेक्स नंबर में हमें ऐसा साइन देखा ही नहीं है कभी, तो वो साइन देख के जो है कंफ्यूज नहीं हो। नेक्स्ट है कि ये कॉम्प्लेक्स नंबर जो है, एक कॉम्प्लेक्स नंबर मुझे क्या है गिवन है, और मुझे ये बताना है कि ये कॉम्प्लेक्स नंबर जो है कहाँ पे लाई करेगा। ठीक है, अब जो ये क्वेश्चन है इस टाइप का एक क्वेश्चन पे टीजीटी में पक्का आता है कि या इस तरीके से स्टेटमेंट चेंज कर सकता है कि लोकस बताओ कॉम्प्लेक्स नंबर का, ये बताओ वो बताओ, बट इस टाइप के क्वेश्चंस जो हैं फॉर श्योर आते हैं। तो इन क्वेश्चंस को करने का एक ही तरीका जो है रहता है, और वो तरीका क्या रहता है कि आप अपने कॉम्प्लेक्स नंबर्स को जो है क्या करो, कार्टेशियन फॉर्म में कन्वर्ट कर लो, z की जो है वैल्यू डाल लो x प्लस आइटा वाई, और फिर देखो कि वो कार्टेशियन फॉर्म में किस चीज की इक्वेशन बना रहा है। और कार्टेशियन फॉर्म में हमें circle, x axis, y axis, ellipse, hyperbola, parabola सबकी इक्वेशंस जो है पता होती है। तो ये क्या है, z minus five iota by mod को जो है मैं क्या करूं सेपरेटली लिख लूं, z minus five iota z plus five iota is equal to one, लिख सकती हूँ z minus five iota is equal to z plus five iota, ऐसे लिख सकती हूँ। Z की वैल्यू अब डालो, x plus iota y minus five iota और x plus iota y plus five iota, और ये जो है दोनों का क्या चल रहा है, मोड चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आइटा की टर्म्स इकट्ठी कर लो, तो मोड बेसिकली क्या होता है, under root of real part plus किसका, इमेजिनरी पार्ट का। तो यहाँ पे इमेजिनरी पार्ट क्या है, ये, यहाँ पे भी under root of real part plus imaginary part ये, ठीक है। अब दोनों तरफ स्क्वायर करूंगी मैं तो रूट मेरा कैंसिल हो जाएगा, बाकी इक्वेशंस को जो है क्या करो, ओपन करो। तो बाकी इक्वेशंस को जब ओपन करेंगे तो क्या बनेगा, x square plus y square plus twenty five minus कितना बना, फाइव टू जा टेन वाई। दूसरी साइड क्या बना मेरा, x square plus y square plus twenty five plus ten y, cancel cancel cancel, ठीक है। तो इसको दूसरी तरफ ले जाऊंगी तो यहां से ten plus ten twenty y is equal to zero, twenty तो जीरो है नहीं, which imply y is equal to zero, और y is equal to zero क्या होता है मेरा, एक्स एक्सिस। ये जो है एक्स एक्सिस, इस सारे एक्सिस पे जो है मेरा क्या होता है, y जीरो होता है। तो y is equal to zero जो है मेरा क्या बनता है, एक्स एक्सिस। और कौन सा ऑप्शन है जो मुझे एक्स एक्सिस आंसर दे रहा है, बी ऑप्शन जो है मुझे एक्स एक्सिस आंसर दे रहा है। तो यहां से बी ऑप्शन जो है मेरा क्या हो जाता है, करेक्ट आंसर हो जाता है। B will be my correct answer, ठीक है, क्लियर है सबको। नेक्स्ट है, सेम क्वेश्चन है, तरीका जो है अब आप खुद ट्राई करो, आपको तरीका जो है मैंने सिखा दिया है। The locus of a complex variable z satisfying, तो मोड को अलग अलग करूंगी मैं, mod of z minus two और वो दूसरा मल्टीप्लाई में चला जाएगा mod of z plus two, ऐसे करेंगे। अब आप क्या करो, z की जो है वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो। तो जब मैं z की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करूंगी तो ये क्या बनेगा, x plus iota y minus two का mod two times of x plus iota y plus two का मोड, यही बनेगा। तो ये क्या है, रियल पार्ट इकट्ठा किया, x माइनस टू का स्क्वायर और अंडर रूट है, अंडर रूट कभी भी नहीं भूलना है मोड में, क्योंकि जब अंडर रूट भूल जाओगे वहीं के वहीं आपका आंसर चेंज हो जाएगा। पिछले क्वेश्चन में नहीं होता, बट यहाँ पे टू है जो अंडर रूट के अंदर नहीं है, तो हमारा पूरा आंसर चेंज हो जाएगा अगर हम इस चीज को एक भी पॉइंट एक भी स्टेप्स जो है भूल गए। प्लस इमेजिनरी पार्ट का square, two times under root of x plus two का स्क्वायर और साथ में क्या आ गया, बाईस।
अब जब मैं दोनों तरफ स्क्वायर करूंगी तो ये तो बनेगा मेरा x माइनस टू का स्क्वायर बचेगा और ये मेरा इसका स्क्वायर करने पे ये फोर टाइम्स हो जाएगा। दोनों तरफ स्क्वायर करने पे इसका रूट कैंसिल होगा, इसका रूट कैंसिल होगा, बट ये फोर टाइम्स बन जाएगा। तो four times of x plus two का स्क्वायर प्लस वाई। ओपन करो, <clears throat> ब्रैकेट को ओपन करो, देखो हमारा क्या आंसर आ रहा है, x square plus four minus two x plus y square is equal to four x square, x plus two का स्क्वायर है ना, और फोर फोर जा sixteen minus eight x plus four y square, यही बनेगा। तो four x square minus x square मेरा क्या बना, three x square, y square से एक वाई स्क्वायर गया, three y square, sixteen minus four, sixteen minus four plus का ट्वेल्व और minus eight x plus two x जो है मेरा क्या बना है, minus six x is equal to zero. तो अब ध्यान से देखो, एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर की टर्म है, जो भी हमारी टर्म है उसमें एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर की टर्म है, तो लाइन नहीं हो सकती। अब ऑप्शंस पे जाओ, क्योंकि लाइन में एक्स और वाई मेरे दोनों के दोनों जो है क्या रहते हैं, लीनियर रहते हैं। लाइन की इक्वेशन में मेरे एक्स एंड वाई दोनों के दोनों ही जो है क्या रहेंगे, लीनियर रहेंगे। दूसरा है पैराबोला, पैराबोला में या तो एक्स स्क्वायर होता है या वाई स्क्वायर होता है, दोनों कभी भी स्क्वायर में नहीं होते, तो सी ऑप्शन भी खत्म। तो ये सर्कल की जो है एक इक्वेशन बनेगी, तो यहां से बी ऑप्शन जो है सर्कल मेरा क्या आ जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर आपको दिख भी रहा है। अल्टीमेटली जो है ये हमारी किसकी इक्वेशन बनेगी, सर्कल की ही जो है इक्वेशन बनेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो मुझे बताना है the argument of one minus iota root three by one plus iota root three जो है मेरा क्या होगा। पहले इसको सिंप्लीफाई कर लो, क्योंकि मुझे पता है ए प्लस आइटा बी का मुझे आर्ग्यूमेंट निकालना आता है। पहले मैं चेक करती हूँ ए और बी की हेल्प से कि ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है, कि ये कौन से क्वाड्रेंट में जो है मेरे लाई कर रहे हैं। पहले ए बी की हेल्प से मैं चेक करती हूँ कि ये मेरे कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहे हैं, और उसके बाद जो है मैं फॉर्मूला लगाती हूँ किसका, आर्ग्यूमेंट का, अकॉर्डिंग टू क्वाड्रेंट। तो पहले तो मेरे को इसको जो भी टर्म गिवन है उसको इस टर्म में बनाना पड़ेगा। तो मैं क्या करूं, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर दूं इससे, ठीक है, one minus iota under root three by one minus iota under root. तो ये मेरा क्या बन गया, one minus iota under root three का स्क्वायर, और नीचे क्या बना, a square minus b square.
ओपन करो वन और ये बनेगा माइनस थ्री, क्योंकि आइटा स्क्वायर की वजह से माइनस और ये थ्री, और साथ में क्या आएगा minus two iota under root three divide by, ये बना वन और ये आइटा की वजह से प्लस थ्री, तो ये मेरा क्या बना माइनस टू और ये minus two iota under root three और बाय फोर मैं अलग से लिख। तो इसको सिंप्लीफाई करके जो है ये मेरा क्या बना माइनस वन बाय टू और minus iota under root three by two. अब यहाँ पे देखो मेरा ए बी नेगेटिव है तो पाई प्लस सिक्सटी डिग्री, तो वन एट्टी प्लस सिक्सटी जो कि मेरा किसके इक्वल होता है टू फोर्टी के इक्वल होता है। तो यहाँ से टू फोर्टी, डी ऑप्शन 240 जो है मेरा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। D will be my correct answer. ठीक है, तो आर्ग्यूमेंट निकालने के लिए हम क्या करते हैं, बेसिकली हमें चेक करना होता है कि वो किस क्वाड्रेंट में है, उसके अकॉर्डिंग हमारा आर्ग्यूमेंट का फॉर्मूला हम अप्लाई करते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं इसी के साथ हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये जो है लास्ट क्वेश्चन है हमारी क्लास का आज का। नेक्स्ट क्वेश्चन में मॉडुलस पूछा गया है। Modulus of complex number z is equal to 1 minus iota under root 3 by 2 into 1 minus iota. अब कोई भी complex number z is equal to a plus iota b form का है तो उसका मॉडुलस जो है हमें पता है क्या होता है, under root of a square plus b square. ठीक है, बट ये जो है हमारा इस फॉर्म का नहीं है, तो सबसे पहले हमारा काम क्या रहेगा, ये जो गिवन नंबर है उसको सिंप्लीफाई करके a plus आइटा बी की फॉर्म में बनाना। कैसे बनाएंगे, 1 minus iota under root three by two minus two iota है, या टू क्या करो अलग से ले लो, 1 minus iota under root three, two अलग से ही 1 माइनस आइटा। तो मैं क्या करूं, इसको मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर दूं 1 प्लस आइटा से। क्या किया, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड किया है 1 प्लस आइटा, आइटा से, इसकी हम रियलाइजेशन यहाँ पे कर रहे हैं। तो ये क्या बनेगा, जब मैं इन दोनों की मल्टीप्लाई करूंगी तो 1 से की तो 1 plus iota minus iota under root three, और जब इनकी की तो प्लस अंडर रूट थ्री, यही आएगा आइटा स्क्वायर माइनस वन उसकी वजह से। डिवाइड बाय नीचे क्या बनेगा, 2 1 minus iota 1 plus iota, I think अब तो सबको पता चल गया होगा, a square minus b square, 1 square minus iota square क्या बनेगा मेरा 2। तो ये मेरा नीचे क्या बन गया है 4। तो ऊपर रियल पार्ट को इकट्ठा कर लो 1 plus under root three by four, और क्या करो इमेजिनरी पार्ट को इकट्ठा कर लो। इमेजिनरी पार्ट, इमेजिनरी पार्ट जो है मेरा क्या है, आइटा 1 माइनस प्लस रख लो यहाँ पे 1 minus under root three by कितना 4।
तो अब हमें पता है मॉडुलस क्या होगा, under root of A square plus B square. तो मुझे क्या करना है, इनके स्क्वायर का अंडर रूट लेना है। तो अंडर रूट ऑफ कितना, one plus under root three by four का square plus one minus under root three by four का स्क्वायर। तो जब मैं फोर का स्क्वायर जो है वो बाहर निकालूंगी तो ये फोर तो सीधा सीधा बाहर आ जाएगा, सिक्सटीन बाहर आके <clears throat> ये जो है फोर बनेगा। अब इसको देखो, सोल्व करो तो वन स्क्वायर ओपन करो, one plus three plus two under root three और ये बनेगा प्लस में one plus three minus two under root three. तो ये अंडर रूट थ्री से अंडर रूट थ्री जो है मेरा क्या हो गया, कैंसिल हो गया, और ये प्लस बन के क्या बना, three plus four plus three seven plus eight. तो ये क्या बना, under root eight by four. ठीक है, क्या बन गया मेरा, under root eight by four. अब under root eight by four तो मेरा किसी भी ऑप्शन में नहीं आ रहा है, कोई भी ऑप्शन मुझे ये आंसर नहीं दे रहा है। तो आप अंडर रूट एट को टू अंडर रूट टू लिख सकते हैं। तो ये क्या बन गया, two under root two by four. तो ये कैंसिल होके क्या बन गया, under root two by two. तो जब मैं अंडर रूट को इससे कैंसिल करूंगी तो ये क्या बनेगा, one by under root two. और कौन सा ऑप्शन है जो मुझे under root one by under root two answer दे रहा है, ए ऑप्शन जो है मुझे यहाँ पे one by under root two answer दे रहा है। तो यहाँ से ए ऑप्शन मेरा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। A will be my correct answer. ठीक है, so this is all about today's class. आज की क्लास में हम बस इतना ही करेंगे। That's all for today. Bye everyone, have a nice day.